मुद्दे की आज देख रहे हैं कि बाजार में दबाव देखने को मिल रहा है, और क्या वाकई ये दबाव कह सकते हैं कि वाजिब है? क्या ये दबाव आना चाहिए? क्योंकि सुबह से चर्चा एक मुद्दे की हो रही है कि इसराइल और हमास के बीच युद्ध शुरू हो गया है, स्थिति बहुत ख़राब हो जाएगी। क्या वाकई ऐसा है या बस ये आज और कल की या एक हफ्ते की बात है, उसका फिर वापस से बाज़ार एक नई रफ्तार पकड़ेगा? इस समय पैनिक करने की कोई ज़रूरत नहीं, इसे मौके के तौर पर देखना चाहिए। क्या ये सब सच है? समझने के लिए चलते हैं सीधे अपने सहयोगी शरद दुबे के पास, जिन्होंने काफ़ी समय लिया और पिछले एक दो दिनों का नहीं, बीते कह सकते हैं दो दशकों के युद्ध का जायजा निकाला और उसके बाजार पे असर का एनालिसिस किया। क्या विश्लेषण निकल के आया शरद इसका?
इसका सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि ये जितने भी युद्ध होते हैं उसका कोई इम्पैक्ट लॉन्ग टर्म में जो है बाज़ार को नहीं इम्पैक्ट करता है। इसका मतलब है कि जो अगर रिटर्न्स हम देखें, गल्फ वॉर में भी देखे हमने, युद्ध से पहले जो अमाउंट था आपका Sensex का 1099 था और जो युद्ध खत्म हुआ एक साल बाद वहाँ पे भी आप देखें तो 11.5% का ग्रोथ वहीं पे देखने मिला है। और आप ऑफकोर्स देखेंगे कि फ़िलिस्तीन और इसराइल के जो संघर्ष के दौरान भी Sensex का प्रदर्शन में देखें कि 2014, 2018 और 2021 यहाँ पे तीन बड़े जो है मुठभेड़ हुए थे। और यहाँ पे अगर स्टार्टिंग और एंडिंग लेवल्स देखें Sensex की तो हर बार जो है Sensex एक हायर जो है नंबर्स पे आए हैं, अपने एंडिंग जो स्टार्टिंग है उससे ज़्यादा आए हैं। इसका मतलब, इसका पूरा तात्पर्य यही है कि कोई भी वॉर हो उसके जो है लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट जो है नहीं देखने मिलते। हाँ ज़रूर एक या दो दिन या एक हफ्ते जो है इम्पैक्ट देखने मिलते हैं। और ये डेटा बता रहा है इसराइल पैलेस्टीन का आप ले लीजिए या कोई मेजर वॉर ले लीजिए, गल्फ वॉर या वॉर ऑन टेरर या जो रशिया और इंडिया के जो यूक्रेन के जो रशिया और यूक्रेन का वॉर है उस पर भी जो है वही फोकस रहेगा। लेकिन कुछ stocks हैं जिसको आपको फोकस में रखना चाहिए, उसमें भी क्या इम्पैक्ट देखने मिल सकता है इंडिया इसराइल में, तो भारतीय डिफेंस कंपनी पे युद्ध पे जो है असर दिख सकता है कंपनियों पे, क्योंकि टेक्निकल नो how share करते हैं एक दूसरे के साथ। और H A L, Bharat Dynamics, Bharat Forge जैसे stocks हैं जो फोकस में रहने वाले हैं। अब अगर बात करें तो रेलवे stocks भी फोकस में रहेंगे, लेकिन अभी से फीजिबिलिटी रिपोर्ट हुई है जो उनकी जो कॉरिडोर है India Middle East Europe corridor की, उसके कारण जो है रेलवे stocks में अच्छी तेज़ी देखने मिली थी जब अनाउंसमेंट आई थी जी ट्वेंटी समिट में। अब जो है थोड़ी आज करेक्शन ज़रूर आई है। अदानी पोर्ट्स का हाइफा पोर्ट है। और अगर बात करें तो सन फार्मा का जो है आप कह सकते हैं लगभग 72% स्टेक इसराइल की कंपनी टारो में जो है ओवरऑल होल्डिंग है। लेकिन याद रखिए कि ओवरऑल जो है बड़ा मार्केट नहीं है इसराइल, वहाँ से थ्रू जो उनके प्लांट्स हैं या मार्केट से बाहर ही जो है पूरी मोस्ट ऑफ द बिजनेसेस देखने मिलती है, तो ज़्यादा इम्पैक्ट फार्मा stocks में नहीं पड़ेगा।
सीधे तौर पे मैं कह सकते हैं कि पूरे, शुक्रिया शरद, सूर्य, पूरे जो बातचीत है इसका लब्बो लबाब मैं आपको ये दो शब्दों में बता दूं कि इस युद्ध का कोई असर नहीं होने वाला भारतीय शेयर बाजार पे। तो जो लोग भी बार बार पैनिक कर रहे हैं कि ये होगा वो होगा, आप उनकी बातों में मत आइए। सीधे तौर पे रूस यूक्रेन युद्ध या तमाम युद्धों उसके बाद भी हमने देखा कि बाजार में रिकॉर्ड तेजी देखने को मिली, nifty Sensex रिकॉर्ड ऊंचाई पे पहुंचे। और इस लिंक का मकसद यही था आपको जागरूक करना कि इस तमाम युद्ध के खबरों के बीच आपको बहुत ज़्यादा चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है।